हेलो स्टूडेंट, आप देख रहे हैं Target King. आज की इस वीडियो में बा, बात करेंगे अफ़गानिस्तान और ताइवान के अभी जो कि विरोध चल रहा है उसके बारे में हम जानेंगे। तो आज की इस वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, और ऐसे भी आप लोग जानना चाहते हैं तो आप लोग यह वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा और वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों को पास ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में जानेंगे कि अफ़गानिस्तान क्या है, ताइवान क्या है, अफ़गानिस्तान में ताइवान की उदय कैसे हुआ, उसके बारे में आज की इस वीडियो में जानेंगे। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, वीडियो अच्छा लगता है वीडियो को लाइक कीजिएगा। सबसे प्रथम बता दें कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब और दोस्तों को पास कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, ताकि हर वीडियो आप लोग के बीच में पहुंच सके और जान सके। तो दोस्तों आज आज एसएससी एसएससी जीडी की आप तैयारी करते हैं तो आप लोग हमारे इस चैनल पे साढ़े छः बजे यानी छः तीस में, शाम छः तीस में बायोलॉजी का क्लास ले सकते हैं, जो कि बहुत ही गजब का क्लास होता है। आप लोग आइएगा क्लास में और देखिएगा, बहुत ही गजब का क्लास होता है। और सुबह छः तीस में, सुबह छः तीस में करेंट अफेयर का क्लास होता है, जो कि ग्यारह महीना का करेंट अफेयर का क्लास होता है, जो कि बहुत ही बड़ा संग्राम चलता है, करेंट अफेयर का संग्राम चलता है। तो आप लोग जाकर देखिएगा करेंट अफेयर, जो कि ग्यारह महीना का है, सितंबर 2020 से अगस्त 2021 तक की करेंट अफेयर करा रहे हैं। तो आप लोग जाकर देखिएगा और आप लोग को ग्यारह महीना का करेंट अफेयर कीजिएगा तो आप लोग एग्जाम में सौ परसेंट स्कोर करेंट अफेयर में कीजिएगा। तो चलते हैं आज जानते हैं ताइवान के बारे में, अफ़गानिस्तान के बारे में। एग्जाम एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अफ़गानिस्तान और ताइवान के बारे में पढ़ेंगे, अन्यथा ज़्यादा नहीं जानेंगे। तो सबसे प्रथम हम जानते हैं अफ़गानिस्तान कहाँ है भारत से, अफ़गानिस्तान कहाँ है भारत से, किस तरफ है भारत से। देखिए दोस्तों ये है अफ़गानिस्तान, क्या है अफ़गानिस्तान, ये है भारत, क्या है भारत यानी अपना इंडिया है। ये है पाकिस्तान, क्या है, ये है पाकिस्तान। और ये है चीन, क्या है, चीन है। समझ में आ रहा है ना। तो सबसे प्रथम हम जानते हैं कि अफ़गानिस्तान की सीमा कितने देश के साथ लगता है। ठीक है, अफ़गानिस्तान की सीमा कितने देश के साथ लगता है, भारत से कितने किलोमीटर लगता है, एग्जाम में पूछ सकता है। अफ़गानिस्तान का सीमा अभी करेंट का न्यूज है तो ये एग्जाम में पूछेगा, हाल ही में एग्जाम होने वाला है इसके बारे में पूछ लेगा कि अफ़गानिस्तान के सीमा भारत से कितने किलोमीटर लगता है, अफ़गानिस्तान भारत से किस रेखा से अलग होता है, ये सब क्वेश्चन पूछेगा एग्जाम में। तो आप लोग तैयारी कर लीजिए, इस वीडियो को देख लीजिएगा तो आप लोग बना दीजिएगा क्वेश्चन को। तो सबसे प्रथम हम जानते हैं कि अफ़गानिस्तान के पूरब उत्तर में, पूरब उत्तर में, पूरब उत्तर में भारत और चीन है। कौन है? चीन है। भारत और चीन है। और पूरब में, पूरब में क्या है? पाकिस्तान है। क्या है? पाकिस्तान है। क्या है? पाकिस्तान है। अगला क्लियर होना चाहिए कि भारत अफगानिस्तान के पूरब उत्तर में कौन है? तो भारत है और चीन है। और अफगानिस्तान, पाकिस्तान है जो कि पूरब में है, अफगानिस्तान के पूरब में पाकिस्तान है। यहाँ से क्लियर होना चाहिए। भारत है दोस्तों, भारत है जो कि अफगानिस्तान के साथ एक सौ, एक सौ छः किलोमीटर सीमा साझा करता है। कितना करता है सीमा साझा? एक सौ छः किलोमीटर, एक सौ छः किलोमीटर भारत अफगानिस्तान के साथ सीमा, ए, सीमा साझा करता है। और अफगानिस्तान और भारत के साथ आप लोग की सब लिखा हुआ मिलेगा, तो आप लोग टेंशन नहीं लीजिए, आप लोग को सब लिखा हुआ मिलेगा। तो आप लोग धीरज बना कर बैठिए और देखिए वीडियो को, लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा। बता दें कि अफगानिस्तान और भारत के बीच कौन सा रेखा है? तो डुरंड रेखा है। कौन सा रेखा है? डुरंड रेखा है। सबसे प्रथम हम जानते हैं कि तालिबान का उदय पाकिस्तान में कैसे हुआ और सॉरी दोस्तों, अफगानिस्तान में तालिबान का उदय कैसे हुआ, इसके बारे में हम जानते हैं। तो बता दें कि उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में, उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में दक्षिण अफगानिस्तान में इसका उदय हुआ था तालिबान का, और इसका राजधानी तालिबान ने बनाया था काबुल में। कहाँ बनाया था? काबुल में बनाया था, काबुल में बनाया था। अभी वर्तमान में अफगानिस्तान का राजधानी कहाँ है? तो आप लोग बताइएगा, काबुल में है। और तालिबान ने दक्षिण अफगानिस्तान पर कब्जा किया था और इसका राजधानी कहाँ बनाया था? काबुल में बनाया था। और दोस्तों इसके साथ ए, चलते हैं और बता दें कि यहाँ पे आप देख रहे हैं अफगानिस्तान है। क्या है? अफगानिस्तान है और इसका राजधानी ये है, काबुल है। ठीक है, यहाँ ये है राजधानी काबुल है और ये है पाकिस्तान। क्या है? पाकिस्तान है। ये, ये पाकिस्तान है, ये इंडिया है। ठीक है, और ये है पाकिस्तान, ये है अफगानिस्तान, ये है पाकिस्तान, जिस पे अभी इस पे कब्जा किसका है? इस पे अभी कब्जा किसका है? तो आप लोग बताइएगा, पाकिस्तान का कब्जा है, जो कि ये भारत का है, लेकिन इस पे पाकिस्तान का कब्जा किया गया है। पाकिस्तान इस पे कब्जा किया हुआ है अभी वर्तमान में, अभी पाकिस्तान इस पे कब्जा किया गया, किया हुआ है और ये पक-, ये भारत का हिस्सा है।
और दोस्तों जानते हैं कि भारत का सीमा किसके साथ लगता है, तो आप लोग को हम बता चुके हैं कि पूरब में पाकिस्तान है, उत्तर पूरब में भारत है और उत्तर में ताजिकिस्तान है और कजाकिस्तान है और तुर्कमेनिस्तान है और पश्चिम में ईरान है। ठीक है, उत्तर में क्या है? काज ताजाकिस्तान है, ताजाकिस्तान है, कजाकिस्तान है, तुर्कमेनिस्तान है। आप यहाँ फिगर में देख सकते हैं, कजाकिस्तान है, तुर्कमेनिस्तान है और यह दक्षिण में क्या है? ईरान है। समझ में आ रहा है ना? तजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और दक्षिण में क्या है? ईरान है। क्लियर है यहाँ तक। 1990 की शुरुआत में उत्तर भारत में तालिबान का उदय माना जाता है। इस दौरान सोवियत सेना का अफगान अफगानिस्तान में वापसी आ रहा था, तो पश्तून आंदोलन के सहारे तालिबान ने अफगानिस्तान के अपनी जड़ें जमा कर ली थी। तालिबान की गिनती दुनिया के आतंकवादी संगठन में की जाती है। और बता दें कि अफगानिस्तान है से एक मुस्लिम गणराज्य देश है। और बता दें कि इसका ये तालिबान के में इसका दुनिया के तालिबान का दुनिया में क्या आतंकवादी के नज़रिया से देखा जाता है। ये तालिबान का ये तालिबान है जिसको अफगानिस्तान के पार्लियामेंट यानी कि संसद भवन में कब्जा कर लिया गया है। तो आप लोग देख सकते हैं अभी वर्तमान में पार्लियामेंट में अभी कब्जा कर लिया गया है। तालिबान के लोग आके इस पे अफगानिस्तान में यानी कि अब अफगानिस्तान की राजधानी काबुल में कब्जा कर लिया है, काबुल में कब्जा कर लिया है। और अफगानिस्तान की प्रमुख खेल, ये क्वेश्चन पूछेगा, ये क्वेश्चन पूछेगा अफगानिस्तान की प्रमुख खेल क्या है, तो आप लोग बताइएगा कि सर अफगानिस्तान खेल अफगान स्पोर्ट फॉरेडेंट द्वारा फेरेस फेडरेशन द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। अफगानिस्तान के क्रिकेट एसोसिएशन फुटबॉल दो दो सबसे लोकप्रिय खेल है। अफगान का पारंपरिक खेल क्या है, तो आप लोग बताइएगा कि बुजकासी है। अफगानिस्तान की वर्तमान कुल छः लाख बयानवे फिफ्टी टू लाख आठ सौ साठ किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है और यह देश साउथ एशिया में आता है। क्या आता है? साउथ एशिया में आता है। और इसका राष्ट्रपति क्या है? अफसर घानी है, जो कि पाकिस्तान के अफगानिस्तान की 2019 की जनगणना के अनुसार कितना है? 2019 के जनगणना के अनुसार इसकी कुल जनसंख्या कितना है? तीन पॉइंट आठ करोड़ है। कितना है? तीन पॉइंट आठ करोड़ है। और इसका राजधानी कहाँ है दोस्तों? काबुल है। और भारत के साथ इसका सीमा कितना लगता है? एक एक सौ छः किलोमीटर सीमा साझा करता है। और तालिबान का उदय कब हुआ था? उन्नीस सौ चौरानवे में इसका उदय हुआ था। बता दें कि इसका और इसका राष्ट्रपति कौन है? अफजर गनी अहमद है। और इस यह क्या है? इस्लामी गणराज्य है। और इसका प्रधानमंत्री अब्दुल्ला है। समझ में आ रहा है ना यहाँ तक?
यहाँ तक समझ में आ रहा होगा। चलते हैं आगे जानते हैं। पहला अफगान शासक बहलूल खान लोदी था, जो कि भारत में यानी कि दिल्ली के लोदी वंश का प्रथम सुल्तान बना था, जो कि जो कि सैयद वंश का अंतिम शासक पदच्युत हुआ था। बल बललूल बललूल एक अफगान व्यापारी के परिवार में पैदा हुआ था और भारत का पहला अफगान शासक बना था। कौन था भारत का पहला अफगान शासक? ये क्वेश्चन पूछेगा कि भारत का पहला अफगान शासक कौन था, तो आप लोग बताइएगा बहलोल लोदी था, जो जिसने चौदह सौ चौदह सौ इक्यावन ईस्वी में भारत पर कब्जा किया था। देखिए आप लोग यहाँ पिक्चर देख रहे होंगे कि अफगानिस्तान में यानी कि काबुल के airport पे जो कि बहुत ही बड़ा भगदड़ मच गया है, जो कि तालिबान ने आकर आक्रमण कर लिया है यहाँ पे आके अफगानिस्तान में, जो कि काबुल airport पे, जो कि और अमेरिका ने, अमेरिका के राष्ट्रपति नए बने हैं, जो, जो कि डोनाल्ड ट्रंप के बाद अमेरिका के राष्ट्रपति नए बने हैं, उनके उनके आदेश के अनुसार ये बताया गया था कि जो कि अफगानिस्तान में जो हमारे सेना है उसको हम अपने अमेरिका में बुला लेंगे। उसके कारण तालिबान ने अपनी फिर से सिर उठा लिया है और तालिबान पे आक्रमण करने करने लगा है। बता दें कि तालिबान में बहुत सारे यानी कि तालिबान में दो से तीन दिन पहले तेरह जिला पे इसने अधिकार कर लिए थे और अभी काबुल पे अधिकार कर लिए हैं, जो कि बहुत ही भयानक बता रहा है, ब, बताया जा रहा है। और बता दिए कि तालिबान के airport से लोग भाग, Taliban अफगानिस्तान के airport से काबुल के, काबुल से यानी कि अफगानिस्तान से लोग अपने देश को छोड़ने के लिए मजबूर हो रहे हैं तालिबान के विरोध के कारण। और बता दें कि तालिबान जो कि इसमें कल कल शाम छः बजे की साढ़े छः बजे इसमें तीन आदमी मारे गए थे और तालिबान से भारत की, भारत सरकार ने जो कि हमारे भारतीय सिख और हिंदू लोग हैं उसके बचाने के लिए वित्त मंत्री ने बताया है कि हमारे लोग को वापस लाया जाएगा। तो आप लोग को यह जानकारी कैसा लगा आप लोग कमेंट कीजिएगा। और बता दें कि इसका इसका आप लोग जान ही गए होंगे कि कितना इसका इसका जनसंख्या है दो हज़ार उन्नीस की जनगणना के अनुसार। तो आप लोग बताइएगा कि तीन पॉइंट आठ करोड़ किलोमीटर है, आठ करोड़ आठ करोड़ जनसंख्या है इसका है और इसका राजधानी काबुल में है। सन सत्रह सौ सैंतालीस ईस्वी में हमाद दुर्गा ने अफगान के साम्राज्य की नींव डाली थी, रखी थी। आधुनिक स्थल पर कंधार नगर की राजधानी के रूप में स्थापना किया था। समझ में आया। और कंधार पे भी आक्रमण कर दिया है तालिबान ने और बहुत सारा बहुत सारा अभी भयंकर चल रहा है अफगानिस्तान में। तो आप लोग को यह यह कैसा लगा आप लोग बताइएगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तो आप लोग जाकर देखिएगा, आप लोग जाकर देखिएगा आप लोग जाकर देखिएगा छः तीस में, छः तीस में आप लोग जाकर देखिएगा बायोलॉजी का क्लास शाम छः तीस में और सुबह छः तीस में आप लोग जाकर देखिएगा, सुबह छः तीस में आप लोग जाकर देखिएगा करेंट अफेयर के क्लास, जो कि ग्यारह माह का क्लास चलता है, ग्यारह माह का करेंट अफेयर चलता है, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है, बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है। समझ में आ गया है ना, जो कि बहुत इम्पोर्टेंट होने वाला है। तो आप लोग जाकर देखिए और मिलते हैं अगले वीडियो में। आज के लिए इतना ही। आप लोग की जो कि समझ में नहीं आएगा आया होगा तो कमेंट कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।